Una के पास समडियाल गांव में जो घटना हुई, ये घटना होने के बाद तुरंत ही सरकार ने कार्रवाई शुरू की और शाम तक एफआईआर दर्ज भी हो गई। दूसरे दिन पांच लोगों की धर पकड़ कर, कर दी गई और दो ही दिन के बाद सोलह लोगों को पकड़ा गया है और उस पर कार्यवाही हो रही है। जैसे घटना बनी के तुरंत जो लोग अनुसूचित जाति के थे उनको तुरंत ही हॉस्पिटल में लिया गया, तुरंत सारवार शुरू कर दी गई और मैंने ये तुरंत निर्णय कर दिया कि सारवार का पूरा खर्चा राज्य सरकार उठाएगी, पूरी घटना की जांच सीआईडी क्राइम करेगी और जो केस चलेगा उसके लिए स्पेशल डेजिग्नेटेड कोर्ट की रचना की जाएगी। तीस दिन में पूरी रिपोर्ट्स ये कोर्ट को दी जाएगी और उसका केस कोर्ट में चलेगा। ये पूरा काम राज्य सरकार ने तुरंत ही करवा दिया था। बाद में मैं वहाँ पहुँची, वहाँ जाकर सब परिवार को मैं स्वयं मिली, सबको मैंने सुना और जो भी करना था वो मैंने वहाँ वे लोगों के लिए किया है। वो बच्चों को शिक्षा मिले और अच्छी स्कूलों में शिक्षा मिले, इसके लिए भी मैंने प्रबंध करने का कहा है। और राज्य सरकार की ओर से जो सरकार की योजनाएं हैं, यो योजनाएं उसको पहुंची है, फिर भी हम प्रयास करेंगे कि Una तालुका के सब लोगों को कोई भी व्यक्ति रह गया हो तो उसको भी उसको मिलना चाहिए। वो पूरा प्रबंध करके मैं वहाँ से वापस आई हूँ। ये घटना इतनी दर्दनाक है कि किसी भी सभ्य समाज को शोभा नहीं देती है। और इसके बाद जो Gujarat में घटनाएं हुई, कहाँ रैलियां निकली, कहीं आवेदन पत्र दिया जाता है, तो कई सात लोगों ने दवाई पी। राजकोट में जाकर इस सात लोगों को भी मैं मिली, जो दर्दी थे उनको भी मैं मिली हूँ और उसकी भी मैंने बातें सुनी है। मैं युवानों को मैंने भी अपील की है कि आवेश में आकर ऐसी घटनाएं मत कीजिए। और जो नुकसान होता है, नुकसान तो गरीब को ही होता है। इसलिए आज भी फिर से मैं Gujarat की जनता को, युवकों को मैं अपील करती हूँ कि ये मार्ग में से आप दूर हटिए, शांति बनाए रखिए और आपकी जो कोई भी तकलीफ़ हो तो सरकार आपके साथ है, आपका सब काम कर रही है, उसका सहयोग करें। Gujarat एक शांति प्रिय प्रदेश है, गांधी का Gujarat है, सरदार का Gujarat है। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का के समय से हम साथ में मिलकर सबका Vikas हो इसका प्रयास कर रहे हैं। आप लोगों ने भी इसमें काफ़ी सहयोग दिया है और आज भी मैं फिर से आप सबको विनती करती हूँ कि फिर से Gujarat में शांति बनाए रखी जाए और जो डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने जो मार्ग बताया है वो मार्ग पर हम चलें।